अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक खुशबाश होंगे। आज हम बनाने वाले हैं mawa ice cream, तो बनाना शुरू करते हैं। mawa ice cream बनाने के लिए हमें सबसे पहले मावा तैयार करना होगा। मैंने यहाँ पर कढ़ाई ली है और उसमें थोड़ा सा पानी डाला है ताकि दूध नीचे ना लगे। मावा या खोया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 एम एल मिल्क लिया है। इसे मैं कढ़ाई में डाल देती हूँ और फ्लेम मैंने मीडियम पर रखी है। दूध को एक उबाल आ चुका है। अब इसके साथ हम एक और काम भी निपटा लेते हैं। यहाँ पर मैंने 10 से 12 अदद बादाम लिए हैं और 10 से 12 अदद ही पिस्ते हैं। बादाम को मैं भिगो रही हूँ नीम गर्म पानी से, क्योंकि मुझे इनकी प्यूरी चाहिए और कुछ देर के लिए इनको काउंटर पर ही छोड़ दूँगी। अब हम मावा की तरफ आते हैं। इस स्टेज पर आके आपको फ्लेम को लो रखना है, वरना हमारी ice cream का जायका ख़राब हो सकता है। तो मावा हमारा तैयार हो गया है। अब मैं इसको एक बाउल में निकाल लूँगी और इसको मैं रख दूँगी फ्रिज में ठंडा होने के लिए। उसी कढ़ाई में मैंने एक लीटर फुल फैट मिल्क लिया है। इसे बॉयल आ जाए इतनी देर में हम अपने बादाम चेक कर लेते हैं। तो बादाम हमारे रेडी हो गए हैं। इनका मैं छिलका उतार लूँगी क्योंकि हमें इसकी सफ़ेद प्यूरी चाहिए। छिलका उतारने के बाद इन्हें मैं ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड करूँगी। बादाम की प्यूरी मैंने तैयार कर ली है, ये आप देख सकते हो इस तरह। इसे अब हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। दूध को एक बॉयल आने के बाद इसको चार से पाँच मिनट मज़ीद पकाएं ताकि ये थोड़ा सा खुश्क हो जाए। चार से पाँच मिनट दूध को पकाने के बाद अब हम इसमें जो हमने बादाम और पिस्ते की प्यूरी तैयार की थी ना, वो हम इसमें ऐड करेंगे और अब हम इसे मज़ीद चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। बादाम जब आप डालोगे ना तो आपको ऐसे लगेगा जैसे आपने कोई कॉर्नफ्लोर या ऐसी कोई चीज़ डाली है। इससे आपका टेक्सचर गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे शुगर, वो आप अपने अकॉर्डिंग टू टेस्ट डाल सकते हो। मैंने एक कप डाली है। थोड़ी थोड़ी करके हम इसमें ऐड करेंगे और इसको पकाएंगे। अच्छी खुशबू और जायके के लिए इसमें ऐड करेंगे इलायची का पाउडर।
अब जो हमने खोया रखा था ना फ्रिज में ठंडा होने के लिए, वो इसमें ऐड करेंगे। मैंने टू पार्ट में करके थोड़ा थोड़ा करके इसको ऐड किया है। अगर हम खोए की मेजरमेंट करें तो ये तकरीबन एक कप है जो मैं हमने इसमें ऐड किया है। तो इसका टेक्सचर हमें कुछ इस तरह का चाहिए। ये हमारे रेडी हो गया है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। ये आप देख पा रहे हो, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो, ये हमें इस तरह का चाहिए। तो इधर मैंने टेक्सचर को ठंडा होने के लिए छोड़ा है। आप इसको ऐसे भी फ्रीज़ कर सकते हो। मैंने व्हिपिंग क्रीम का इस्तेमाल किया है। तो ये मैंने व्हिपिंग क्रीम डाली है। व्हिपिंग क्रीम के साथ मैं इसके अंदर डालूंगी ice cream का टेक्सचर और इन दोनों इन दोनों चीज़ों को मैं ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लूँगी। अब हम इस टेक्सचर को प्लास्टिक के कंटेनर में निकाल लेंगे और इसे दो घंटे के लिए फ्रीज़ करेंगे। और अब इसको कवर कर देते हैं और इसे फ्रीज़र में रख देते हैं। तो हमारे दो घंटे हो हो गए हैं और अब इसको चेक करते हैं। icream आप देख पा रहे हो कि ये अच्छे से नहीं जमी, बल्कि ये हाफ डन हुई है। अब हम इसे दोबारा से ग्राइंड करेंगे। अब हम इसे उसी जग में डालेंगे और इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी। तो मैंने इसको फुल नाइट फ्रीज़ किया है। फ्रीज़ करने के बाद अब हम इसको चेक करते हैं। ये देखें आप कैसी ज़बरदस्त हमारी ice cream बनी है। अब हम इसे बाउल में निकालते हैं। तो ice cream मैंने सर्व कर दी है। ये बहुत ज़बरदस्त और बड़ी मज़ेदार बनी थी। आप भी ज़रूर इसको ट्राई करना। इसके ऊपर मैंने बादाम और पिस्ता छिड़क दिया था ताकि ये ज़रा अट्रैक्टिव लगे। आप इसे ज़रूर ट्राई करना और अब मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।